Hey everyone, myself Yogesh Chandra Shukla, your biology faculty. आप लोगों का बहुत स्वागत है आज के इस सेशन पे। और आज हम बात करने जा रहे हैं NEET 2024 के लिए हमारी जो तैयारी है वो किस तरीके से होगी। बेटा NEET 2024, अब ये वो वक्त आ गया है जब आपको सोचना पड़ेगा कि अगले साल 25 लाख बच्चे इस एग्जाम में बैठेंगे और उन 25 लाख में शायद ज्यादा भी हो सकते हैं। 25 लाख बच्चों में आपकी अपनी क्या पहचान होगी, क्या वो स्ट्रेटजी होगी जिससे उन 25 लाख में से आप 24 लाख बच्चों से आगे निकलकर उन 1 लाख या उन तीस हजार, बीस हजार में आओगे जो गवर्नमेंट कॉलेज में सिलेक्शन लेकर आएंगे। वो कौन सी चीज है जिसे ध्यान पे रखना है, वो कौन सा टाइम टेबल होगा, वो कौन सी बुक होगी, वो कौन सी स्ट्रेटजी होगी, वो कौन सा प्लान होगा, कितने घंटे पढ़ने पड़ेंगे, इन सभी चीजों का एक कंप्लीट सॉल्यूशन ये वीडियो। अगर वीडियो पसंद आए तो अंत तक जरूर देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, या फिर आपका कोई छोटा भाई बहन जो आपसे पढ़ रहा है, NEET की तैयारी कर रहा है, 2024 के लिए सपने देख रहा है, तो उसे ये वीडियो उस तक पहुंचने में मेरी जरूर मदद करें कि मैं अपनी जो थॉट प्रोसेस है वो सबको बता दूं। बेटा एक हम ऐसे समय पे हैं जहां पे पूरी दुनिया तुम्हें डॉक्टर बनाने की तरफ में लगी होगी। पूरी दुनिया मतलब एटलीस्ट यूट्यूब में जितने भी हमारे यूट्यूब या फिर ऑफलाइन हर जगह के टीचर जो है आपको नए नए तरीके के प्लानिंग, स्ट्रेटजीज, प्लान और 360, 360 और भी बहुत सारी चीज़ों पे हम जोर देते रहते हैं। और इसमें कोई गलत बात भी नहीं है कि हर टीचर की महत्वता यही है, हर टीचर की मंशा यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे मोटिवेट हों और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो अभी 2023 के रिजल्ट की वजह से डीमोटिवेट हो गए हैं उन बच्चों का मोराल फिर से बढ़ाया जाए और उन्हें कहा जाए कि नहीं बेटा अगर ये नहीं तो कुछ भी नहीं। इसलिए हर टीचर की जो मंशा है, उनकी जो आ, काम करने की शैली है, इसमें पवित्रता तो है कि हर टीचर यही चाहता है कि आपके जीवन में एक वाइट कोट और वो जो स्टेथोस्कोप है वो जरूर आ जाए। इसलिए आपको हर वो वीडियो जो मोटिवेट कर रही है, जो आपको आपके सपने की तरफ में धकेल रही है, उस हर वीडियो का धन्यवाद जो मैं ये कहना चाहूंगा, हर बच्चे की तरफ से मैं कहना चाहूंगा कि हर वो वीडियो जो बच्चों तक पहुंच रही है, अगर आपको वो मोटिवेट कर रही है तो वो बहुत अच्छी बात है। हो सकता है उनमें से कोई एक वीडियो मेरी हो और वो बात आपके दिल पे चुभ जाए और आपको लगने लग जाए कि हाँ यार स्टिल पॉसिबल है, क्या हुआ अगर 2023 में नहीं हुआ, क्या हुआ अगर मैं 2024 में पहली बार NEET दे रहा हूं, क्या हुआ या मैं हिंदी मीडियम से हूं, क्या हुआ या मैं गांव में रहता हूं या गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ा हुआ हूं, मुझे फिर भी पॉसिबिलिटीज है कि मैं NEET 2024 निकाल सकता हूं। वन बाय वन हर एक बिंदुओं पे मैं आज बात करूंगा आपसे और एक एक करके छोटी छोटी चीजें डिस्कशन करता चलूंगा। होप सो आपको इससे बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। सबसे पहली चीज, NEET 2024 एज पर स्केड्यूल अगले साल भी मई के पहले हफ्ते का जो संडे होगा उसी समय पे ये एग्जाम होने वाला है। अब आप कहेंगे कि आपके पास 12 महीने का वक्त बचा है, लगभग मई चल रहा है और 12 महीने ही हैं। मैं यही कह रहा हूं, सिर्फ 12 महीने आपके पास बचे हैं और इस 12 महीने में आपको 98 चैप्टर्स कवर करने हैं। जब तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट ना हो जाए, आप इस बात के सिलेबस को लेकर भी परेशान ना हो कि सिलेबस जो है अभी पूरी तरह से जो एनसीईआरटी 38 चैप्टर biology के और बाकी चैप्टर कुल मिला के जो 98 चैप्टर थे फिजिक्स केमिस्ट्री के वैसे के वैसे ही रहेंगे। तो मैं सभी बच्चों से पहली एक प्रॉब्लम जो आप लोगों को सबसे ज्यादा होती है वो ये है सिलेबस की, मैं वो आपको बताना चाहता हूं कि एज इट इज अभी अपन को एनसीईआरटी फोकस करना है और जब तक एनटीए का अ, अनाउंसमेंट नहीं आ जाता कि सिलेबस हट गया तब तक हमें अभी अपने पुराने सिलेबस पे ही, अ, स्टे करना है और मुझे नहीं लगता कि अभी उसमें कोई सिलेबस में कमी आने वाली है या आ रही है। अभी तक मुझे इसमें पॉसिबिलिटीज नजर नहीं आ रही हैं, तो आप सिलेबस को वही मान के चलें, ऐसा ना हो कि आप चैप्टर छोड़ के स्टार्ट करना पड़ा प्रारंभ कर दें। सबसे पहली चीज। दूसरी चीज, अ, बेटा तुम 23 लाख बच्चों में से, अ, 24 लाख बच्चे, जो 23 लाख बच्चे इस बार गए थे, अगले साल और बच्चे बढ़ेंगे, उन बच्चों में तुम्हारी महत्वता कैसी होती है आपको पता है। हर जगह हर तरह के लोग इस दुनिया में इतने सारे लोग हैं, अगर उन लोगों में कुछ अंतर है ना बेटा तो वो है सिर्फ और सिर्फ सोच का, कॉन्फिडेंस का। अगर वो कॉन्फिडेंस तुम्हारे अंदर आ गया कि तुम कर सकते हो तो फिर तुम्हें कोई चीज रोक नहीं सकती कि तुम्हारा NEET में सिलेक्शन नहीं होगा। पर अगर तुम्हें कॉन्फिडेंस ही नहीं आ रहा है, तुम अपने आप को एक स्पेशल पर्सन ट्रीट ही नहीं कर रहे हो, आप अपने आप को बेवकूफी ट्रीट कर रहे हो, लूजर की तरह ट्रीट कर रहे हो, तो आपका सिलेक्शन नहीं होने वाला। सो बेटा ये दिमाग ना मेरी जान बड़ा छोटा सा चीज है, बड़ा सॉफ्ट सा चीज है, इसको बताना पड़ता है कि तुम दिमागदार हो, ठीक है, तुम्हें तुम कर सकते हो। अगर इसे तुम बार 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 ये बताओगे ना कि तुम लूजर हो, तुम्हें अपनी कमियां हैं याद रखेंगी, तुम्हें अपनी गरीबी याद रहेगी, तुम्हें परेशानियां याद रहेंगी, तो ये चीज बिल्कुल नहीं करना है। आपको फुल कॉन्फिडेंस के साथ रहना है। तो सबसे पहली चीज जो बच्चे बड़ा परेशान थे सिलेबस को लेकर, ये मैं मुझे बच्चों को क्लियर करना था यार कि सिलेबस जो है एज इट इज अभी भी है, कोई चीज चेंज नहीं हुई है। अब आपको कौन-कौन सी चीजें करनी है NEET 2023 में, अगर आप अपने आप को बहुत बेहतर देखना चाहते हैं तो आपको वो कौन-कौन सी चीजें करनी है। देखो बेटा, अभी से स्टार्ट किया है आपने, अगर अभी आप अभी आपसे स्टार्ट कर रहे हैं तो मैं आपसे सिर्फ एक चीज कहूंगा कि आप डेली बायो, अ, सारे सब्जेक्ट में से कम से कम 2 आवर्स का टाइम टेबल आप जरूर बना लें। ये 2 आवर्स का टाइम टेबल जो है ना, टाइम टेबल आपकी सेल्फ स्टडी का है। टाइम टेबल आपकी सेल्फ स्टडी का है। सेल्फ स्टडी इसलिए कह रहा हूं क्योंकि यार आप में से बहुत सारे बच्चे यूट्यूब में देखना शुरू कर चुके होंगे, ऑनलाइन पेड क्लासेस ले चुकी होगी आप लोगों ने, या फिर किसी ऑफलाइन इंस्टीट्यूट में आप ज्वाइन कर चुके होंगे। बहुत लंबा वहां का स्केड्यूल होगा पढ़ने का, पर फिर भी अगर आप कितने भी घंटे पढ़ रहे हैं, अगर आप कहीं से भी पढ़ रहे हैं तो 2 घंटे 1 घंटे कम से कम रिवीजन का आपको जरूर निकालना है। ये टाइम टेबल याद रखना, अपने आप से वादा करना कि मुझे ये चीज करनी है और मैं इसे करके ही रहूंगा। 2 घंटे अगर आप डेली नहीं निकाल पाते हैं, उस दिन खुद से खुश मत होना, उस दिन कोई एंजॉयमेंट मत करना। जिस दिन 2 घंटे, देखो कभी कभार तो ये प्रॉब्लम होगा, लेकिन डेली का एक रूटीन सेट कर लो कि मुझे दो घंटे में एटलीस्ट टीचर ने जितना पढ़ाया है वो सारी चीज मैं रिवाइज करूंगा, करके रहूंगा। दूसरी चीज, ये तो हो गया भाई डेली की बात हो गई। अब ये हो गई हमारी बात डेली की। डेली के बाद क्या होता है, कई बार बच्चा छोटी-छोटी चीजों को करता तो जाता है पर फिर आगे नहीं बढ़ पाता। तो अगर अपन अपन सप्ताह की बात करें कि सप्ताह में आपको क्या करना है, तो सप्ताह का भी एक रूटीन सेट कर लो यार कि साप्ताहिक मुझे जो है ना उसे रिवाइज करना है, फिर से रिवाइज करना है, वापस पढ़ना है मुझे। तो वापस पढ़ने के लिए वापस पढ़ना है, ये भी अपन को ध्यान रखना है कि वापस दोबारा चीजें पढ़नी है यार। संडे का समय ना घूमने फिरने का नहीं, वापस पढ़ने का समय, मुझे दोबारा पढ़ने का समय। ये चीज अगर तुम अभी से स्टार्ट कर दोगे ना तो तुम्हें एक शुरू से कॉन्फिडेंस मिल जाएगा यार कि मैं धीरे धीरे ही कदम सही, छोटे छोटे कदम ही सही, लेकिन मैं सही दिशा में आगे बढ़ ही रहा हूं। अगर मैं सही दिशा में आगे बढ़ता रहूंगा तो मेरे जीतने की संभावना बहुत ज्यादा होगी। तो खुद से एक वादा करो, एक स्केड्यूल उठाओ, डेली अपना दो घंटे का रूटीन बनाओ। क्या बन पढ़ना है मैं वो बताता हूं। सप्ताह का रूटीन बनाओ और रिवीजन जरूर ऐड कर लेना इस सीरीज में। इस पॉइंट में आपको रिवीजन जरूर ऐड कर लेना है, रिवीजन आपको इसमें करना ही करना है। इन सब के अलावा अगर आप इसे रिवीजन कर रहे हैं, अब आपको चीजें पढ़नी क्या-क्या है, आपको चीजें पढ़नी क्या-क्या, आपके पास क्या-क्या कंटेंट होना चाहिए, किससे आप पढ़ सकते हो। सबसे पहली चीज तो ये कि अगर आप पढ़ रहे हो तो आपके पास एक टीचर की गाइडेंस तो बहुत ज्यादा जरूरी है। आप जिन भी टीचर से पढ़ रहे हो, जिससे भी आपको पढ़ने का मन हो, एक टीचर्स को अपना गुरु मान लो और उनके साथ चीजों को स्टार्ट कर दो, ठीक है। जब तुम टीचर से पढ़ना स्टार्ट कर दोगे तो बुक्स के नाम पे तुम्हें सिर्फ एनसीईआरटी की बुक लगेगी, ठीक है। सिर्फ एनसीईआरटी की बुक लेना, अभी कोई भी बड़ा हुआ हल्ला वाली बुक मत लेना, बहुत तामझाम वाली बुक मत लो, सिर्फ एनसीईआरटी लो। एनसीईआरटी लेने के बाद सिर्फ तुम्हें कुछ क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं, इनकी तुम्हें प्रैक्टिस बहुत ज्यादा करनी पड़ेगी। प्रैक्टिस करने का नाम ही neet है। तो अगर तुम NEET 2023 के लिए अपने आप को तैयारी कर रहे हो, तो सॉरी 2024 के लिए अपने आप को प्रिपेयर कर रहे हो, तो सबसे पहले अभी से जो आपने स्टार्ट किया है, आपको एक टीचर्स की तलाश करनी है कि वो कौन से टीचर है जिनकी बातें आपको समझ में आती हैं। सबसे पहली बात, अगर आप मुझसे पढ़ रहे हैं तो आपको डिसाइड करना होगा कि यही वो आदमी होगा जो मुझे साल के अंत के दिन तक पढ़ाएगा, बीच में मैं इधर उधर इधर उधर नहीं होऊंगा, ठीक है। दूसरी बात, एनसीईआरटी को अपना भगवान मान लेना है। याद रखना 2023 के मैक्सिमम क्वेश्चन एनसीईआरटी से आए थे, तो मुझे बताने की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए कि आउट ऑफ एनसीईआरटी पढ़ने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। जो भी बच्चे मुझसे सुन रहे हैं, सिर्फ एनसीईआरटी कवर करो, तुम्हारा neet का सिलेक्शन हो जाएगा। पर सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ने से काम नहीं चलेगा, एनसीई के साथ, एनसीईआरटी के साथ साथ उसके एमसीक्यू भी बनाने पड़ेंगे, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन भी बनाने पड़ेंगे, और ये क्वेश्चंस आपको डेली वाइज बन में बनाना होगा। डेली जब आप इसे स्टार्ट करेंगे तो ये वो चीजें हैं जो आपको आगे की तरफ में बढ़ाती जाएंगी। ये वो सारी चीजें हैं जो आपको करना है।
जो आपको NEET 2024 में शुरुआती बहुत बारीक लेवल की चीजें हैं, हो सकता है बच्चों ने इस पे फोकस भी ना किया हो, मैक्सिमम बच्चों की ये परेशानी है। इसलिए मैंने कहा बेटा कि अभी से अगर स्टार्ट कर रहे हो, बहुत लंबा 8 घंटा 10 घंटे का टाइम टेबल मत बनाओ, सिर्फ 2 घंटे का टाइम टेबल बनाओ कि 2 घंटे में इतनी चीजें पढ़ूंगा और इसे पढ़ूंगा, फिर हफ्ते में पढ़ूंगा, रिवीजन करूंगा, ये डैम श्योर है। फिर टीचर्स ने जो जो कहा है वो जरूर करूंगा, एनसीईआरटी पे पूरा फोकस करूंगा और एमसीक्यू की प्रैक्टिस करूंगा। ये होता है ना कि पहले दिन जब अपन पुलिस में आर्मी में कहीं जाते हैं तो ऐसा शपथ लिवाई जाती है, मैं भारत का नागरिक, मैं ये चीजें करूंगा। तो आज आपको ये शपथ लेनी है कि मैं ये चीज जरूर करूंगा। और इसमें सबसे बड़ी चीज होती है ये डेली रूटीन का टाइम टेबल सेट करना। अपने अकॉर्डिंग सेट करो कि ये चीजें करनी ही है मुझे। ये बहुत छोटी बात है, इससे आगे डिटेल वाली बात कि डेली रूटीन कैसे सेट करें, क्या-क्या पढ़ना है, क्या-क्या नहीं पढ़ना है, ये सारी चीज फिर अपन धीरे-धीरे आगे डिस्कशन करते रहेंगे। लेकिन फिलहाल की जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि इन चीजों से आपको स्टार्ट कर देना है। दूसरी सबसे बड़ी चीज क्या नहीं करना है, 23 लाख बच्चे हैं, मेरा सिलेक्शन नहीं होगा, डिप्रेशन, मैं कमजोर हूं, मैं बेवकूफ़ हूं। देखो यार, समटाइम मुझे भी ऐसा लगता है ना कि अपनी असलियत पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत आवश्यक है, हमें पता होना चाहिए कि हवा में नहीं रहना है हमें। लेकिन फिर भी ऐसी कोई चीज़ है क्या जो हमारे पास नहीं है या फिर हम नहीं कर सकते? अगर आपने सपना देख रखा है, biology ले रखा है, तो एक चांस तो बिल्कुल बनता है मेरे बच्चे। आप में से बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम ये है कि सर पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं ड्रॉप लेने को लेकर, पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं कि इतनी बड़ी एग्जाम की तैयारी करो। मैं एक बात बता रहा हूँ बेटा, इस दुनिया में हर वो चीज़ जो है ना तब तक आपको मना करते रहेगी। हमेशा जब भी देखना यार, जब गाड़ी किसी एक डायरेक्शन पे जाती है ना, उसके अपोजिट डायरेक्शन पे जो है हवा चल रही होती है। हर चीज़ दुनिया में जब आप कभी आगे बढ़ रहे होते हो ना, तो आपकी हर चीज़ आपके अपोजिट जा रही हो। जब आप ट्रेन में कहीं गुजर रहे होते हो आगे की तरफ में, तो हर चीज़ आपको पीछा छूटता हुआ, पीछे जाता हुआ दिखाई देता है और उन्हें आप आगे जाते हुए दिखाई देते हैं। रीजन मेरे सवाल का, मतलब मेरे आंसर का ये जो पॉइंट मैंने कहा, इसका रीजन ये है कि जब तक आपके मेहनत में दम नहीं होगा, जब तक आपके एक्टिंग में, जो आप एक्ट कर रहे हो, जो आप पढ़ाई कर रहे हो, उसमें जुझारूपन नहीं दिखाई देगा, उसमें एक लगन नहीं दिखाई देगी, तो हर इंसान तुम्हें कमजोर ही समझता रहेगा। लोगों की या फिर घर वालों की या हर किसी की जुबान बंद करने का या आपको उनसे प्रोत्साहन लेने का सिर्फ एकमात्र तरीका है कि इतना पढ़ो, इतना पढ़ो, इतना पढ़ो, इत-, अपने आप को इतना सीरियस दिखाओ अपने एग्जाम को लेकर कि वो कहें कि नहीं भाई ये नहीं करेगा तो कौन करेगा, इतना पढ़ता है लड़का, इतना, अ, मन लगता है इसका। तो ये जो डिप्रेशन वाला पॉइंट है ना कि मुझे इसने मना कर दिया, मुझे इसने सपोर्ट नहीं किया, उसने सपोर्ट नहीं किया, ये सिर्फ एक प्रकार का ना भ्रम है। इस दुनिया में हर चीज सपोर्ट होती है। मैंने गरीब से गरीब को भी बहुत आगे बढ़ते हुए देखा है, जिसके अंदर डेडिकेशन है काम करने का, मुझे नहीं लगता उसे कोई भी चीज रोक सकती है। पर आपको अगर कोई आपके अपोजिट में है तो उसको अपने एक्ट से, जुबान से नहीं, नहीं मैं कर सकता हूं, मैं कर सकता हूं, मुंह से मत बोलो, 10 दिन पढ़ के दिखा दो और बोलो यार ये NEET 2023 का क्वेश्चन है, मैंने पूरा सॉल्व कर दिया, जब ये सॉल्व हो गया तो 2024 का क्यों सॉल्व नहीं होगा। पहली चीज। दूसरी चीज, डिप्रेशन से समटाइम बच्चा निकल भी जाता है, वापस जाता है कंपैरिजन से। एक बात याद रखना बेटा, इस दुनिया में हर एक बच्चा जो है ना उसके पास एक ट्रिमेंडस पावर है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, उसका ब्रेन। हर बच्चे की अलग-अलग प्रॉब्लम है। किसी भी बच्चे से ना जलने का या किसी बच्चे से ना उसको नीचे दिखाने का कोई वजह ही नहीं बनती बेटा। आप कभी किसी दूसरे की जिंदगी पे देखोगे ना, लाखों परेशानियां हैं, लाखों परेशानियां हैं। मैं कभी भी, पता है आप लोगों को, आ, मतलब बहुत सारे लोग मुझे कहते भी हैं कि यार आप ना किसी बहुत बड़े इंस्टीट्यूट पे, बहुत बड़े आ, कुछ जगह पे, ऐसी जगह पे पढ़ाओ वगैरह वगैरह वगैरह, ऐसी बहुत सारी चीज़ उन्होंने कही होती है कि ये बहुत बड़ा नाम होता है, बड़ी जगह पढ़ाओ, एक काम करो फॉरेन चले जाओ। पर मैंने जिन बच्चों को चुना है पढ़ने के लिए, पता है वो बच्चे कौन है? जिनकी स्थिति बहुत खराब है, जिनको कोई ध्यान नहीं देता। रीजन क्या है कि अगर मैं इन बच्चों को गलती से भी एक बच्चा भी इनके खानदान का मैं पहुंचा दिया ना हॉस्पिटल पे या डॉक्टर पे, मतलब बना दिया उन्हें, तो वो पूरा खानदान सुधर जाएगा। ये वो एक चीज है जो मोटिवेशन देती है हमें कि हम जो है उनको पढ़ा रहे हैं जिनके ऊपर कोई ध्यान नहीं देता है। हम उनको पढ़ा रहे हैं जिन बच्चों से एक बच्चे का भी अगर डॉक्टर में, जिसके आसपास दूर दूर तक डॉक्टर का कोई लेना देना ही नहीं है, तो ये एक बहुत मोटिवेशन देती है। तो इसलिए आपको भी एक मोटिवेशन अपने दिमाग में रखना है कि बेटा हर एक बच्चे की अपनी अपनी एक प्रॉब्लम है, सबका अपना एक प्रॉब्लम है, उसके हिसाब से कंपटीशन मत करो। कंपटीशन तुम्हें हमेशा जो ये जो कंपैरिजन है ना, not competition, competition is a healthier, but जो आप कंपैरिजन करते हैं किसी और इंसान से, ये एक बहुत गलत चीज है, इसको कम कर दें। इससे आपका NEET 2024 में या जिस भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं उसमें सिलेक्शन रेट आपका बढ़ जाता है। तीसरी चीज, अगर आपका डेली रूटीन कभी भी अगर मिस्टेक से भी, किसी भी गलती से भी अगर वो फॉलो नहीं होता है, तो हर बच्चे को ये बात का ध्यान रखना है कि उसे दूसरे दिन डबल मेहनत करनी होगी। आपकी एक दिन ना की हुई मेहनत आपके दिमाग में आपको कामचोर बना देगी कि मैं एक टाइम टेबल तो बनाता हूं पर उसे फॉलो नहीं कर पाता हूं, मतलब मैं कमजोर हूं। जिस दिन बच्चा ये सोच लिया कि मैंने दो घंटे का वादा किया और मैं दो घंटा कर लूंगा, अपने खुद के दिमाग में कॉन्फिडेंस आता है जी, घमंड आता है कि मैंने जो कहा मैंने वो किया। समझ रहे हैं? तो ये कुछ चीजें बहुत बेसिक सी है, बहुत सिंपल सी हैं। होप सो अब मतलब आप लोगों को, बहुत लोगों को ये भी लगे कि शायद इसकी जरूरत भी नहीं थी, पर मुझे ये जरूरत है कि मैं बच्चों को ये जाकर बताऊं बेटा कि इन छोटी-छोटी चीजों का ना बहुत ध्यान रखना, बिल्कुल कंपेयर मत करो, अपने दिमाग में बिल्कुल प्रेशर मत रखो, सिर्फ अपना एक गोल सेट करो NEET 2024 और भिड़ जाओ अभी से। और अगर आपने अभी भिड़ गए तो आपको वो सारी प्रॉब्लम सॉल्यूशन में बदल जाएगी। वैसे फिर भी अगर कोई बच्चों को बहुत सारी प्रॉब्लम है तो इस प्रॉब्लम का एक सॉल्यूशन है, बहुत प्यारा सॉल्यूशन है। Aarambh Batch एक जबरदस्त बैच है, NEET 2024 के लिए सबसे बेहतरीन बैच है। हर वो चीज जो आपको, अ, पीछे ढकेलती है उसका एक सॉल्यूशन है। 22 मई से ये एग्जाम स्टार्ट हो, सॉरी ये बैच स्टार्ट हो रही है। Aarambh Batch हिंदी मीडियम का सर्वश्रेष्ठ बैच है।
इसके फीचर्स है लाइव क्लासेस है, मतलब हर आदमी अपने टीचर से लाइव मिलेगा, बात करेगा, लाइव क्लासेस लेगा। इसके अलावा इसके फीचर है स्टार टॉप बैच इसमें बनेगी, मतलब जो बच्चा टॉप करेंगे, जो बच्चे अच्छे नंबर लाएंगे, उनके लिए हम एक सेपरेट गाइडेंस का भी स-, मतलब सु-, सुविधा रखेंगे, ताकि आप लोगों को पता चल सके कि सबसे अच्छा बच्चा इनमें से कौन सिलेक्शन देने वाला है। इसके अलावा इस फीचर का सबसे, इस बैच का सबसे गजब का फीचर ये है कि बैकलॉग सीरीज हमने ऐड की है कि हर एक महीने के बाद हम पूरा पढ़ाया हुआ आपको रिवीजन कराएंगे। ऐसे में जो बच्चे नहीं पढ़ पाए हैं अगर इसको, वो भी मैराथन के फॉर्म में इस चीज़ों को पढ़ सकते हैं। आ, ये सबसे बड़ी चीज़ होती है कि पढ़ाता पढ़ाता आगे हर कोई जाता है पर उसे रिवीजन कोई नहीं कराता, तो अब हम इसमें यहाँ पे रिवीजन भी कराएंगे और परफॉर्मेंस चेक भी होगी, बच्चों को दिखाया जाएगा कि यार तुमने इन चीज़ों को बढ़िया से किया, ये चीज़ नहीं की, ये स-, अच्छा था, ये बुरा था, ये सब चीज़ बताई जाएगी। डेली प्रैक्टिस पेपर क्वेश्चन दिए जाएंगे, क्लासेस की डीपीपी मिलेगी, टेस्ट प्रैक्टिस सब कुछ करवाया जाएगा, जो आपके NEET 2024 के लिए बहुत ज़्यादा आवश्यक है। इसके अलावा फीचर्स इसके होमवर्क आपको करवाएंगे बेटा, टीचर्स की स्लाइड मिलेगी, टीचर्स के नोट्स मिलेंगे, ताकि आप एक अच्छा, अ, पॉइंट जो है ना आप एकदम यहाँ पर, अ, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सकते हैं। कौन-कौन से टीचर हैं, तो Aarambh में ये वो सारे टीचर हैं जो आपको पढ़ाएंगे। आइए एक एक करके सबको मिलवा देते हैं आपसे, ठीक है। अ, पार्थ सर और मैं biology पढ़ाएंगे आपको, विक्रम सर और कामेश सर केमिस्ट्री पढ़ाएंगे आपको, विपिन सर और शुभम पालीवाल सर फिजिक्स पढ़ाएंगे। कितने रुपीस में ये है, वैसे ग्यारह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए की, पर अभी फिलहाल, अ, 15 मई तक इसका ऑफर चल रहा है और ये है छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। तो सारे बच्चे जिन्हें भी पढ़ाई स्टार्ट करनी है, जिसे भी, आ, सोच स्टार्ट करना है, अपने, अ, करियर की एक डायरेक्शन स्टार्ट करनी है, तय करना है, उन्हें ये बैच बहुत बड़ा गिफ्ट है। और आज का वीडियो मतलब ऐसा नहीं था कि मैं कुछ आपको मोटिवेशन और ये सारी चीज़ें देने आया था, मैं सिर्फ ये कह रहा था एकदम नॉर्मल वे में कि बच्चों को सही चीज़ का सही पॉइंट पे एहसास हो जाना चाहिए कि आप जिस चीज़ की तैयारी कर रहे हो वो एक बहुत गजब का कॉन्सेप्ट है, बहुत बड़ा, अ, एम्बिशन है और उस एम्बिशन को फॉलो करते समय आपके जीवन में बहुत उतार चढ़ाव, बहुत सारी चीज़ें आती हैं, लेकिन वहाँ तक पहुँचने का अपना ही एक मज़ा है। थैंक यू सो मच बेटा, अपना बहुत ध्यान रखें। Love you all, hope so आप अपने, अ, लक्ष्य की तरफ में अग्रसर होंगे और जो भी लोग आपको पीछे खींच रहे हैं वो आपकी ताकत बनेंगे यदि आपने दृढ़ निश्चय कर लिया तो। थैंक यू सो मच, अपना बहुत ध्यान रखें, बाय बाय।